Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप लोगों का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। Railway new vacancy 2024 के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। आप लोग बताइएगा, क्या बिना प्रोटेस्ट के वैकेंसी आएगी? क्योंकि ट्विटर कैंपेन से काम नहीं चल रहा है, तो अब क्या होना चाहिए, आप लोग ज़रूर कमेंट करिए। और जो सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय बना है कि जनवरी में वैकेंसी रेलवे की आ रही है, और इस पर ज़्यादा चर्चा तब होने लगता है जब खान सर अपने ऑफिशियल चैनल से ये कहते हैं कि जनवरी में वैकेंसी आ रही है, आप लोग तैयारी में लग जाइए। तो ठीक है, अच्छी बात है, अगर वैकेंसी आ रही है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आएगी तो ये संभावना है कि 22 दिसंबर को नोटिस आ जाएगा, ऐसा कहना है, 22 दिसंबर तक नोटिस आपका आ जाएगा। लेकिन जो बड़ी वैकेंसी का दावा है जनवरी में, क्या ये सही होता दिख रहा है? क्योंकि अभी एक जो हाल ही में आर्टिकल एक छपा था द ट्रिब्यून न्यूज़पेपर में, तो यहाँ पे कहा गया था कि आपको चुनाव से पहले बहुत बड़ी वैकेंसी देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा क्या होना संभव है? क्या आप लोग ये सोच सकते हैं कि वैकेंसी आएगी? क्योंकि इतने बड़े आंदोलन के बाद अभी काम नहीं बना। और आप लोगों को पता ही होगा कि बीजेपी की गवर्नमेंट जो है तीन स्टेट में और बन गई है, जो कि प्रचंड बहुमत से उनकी सरकार बनी। तो अगर जनता इतना सपोर्ट कर रही है बीजेपी को, तो उनको भी जनता के लिए कुछ करना चाहिए था, जो कि अभी ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा है। क्योंकि इतने सारे देश के युवा जो होते हैं, देश की रीढ़ होते हैं, रीढ़ की हड्डी होती है युवा जो पीढ़ी होती है, आप उन्हीं के बात को नकार रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं बहुत गलत कर रही है सरकार। और रेलवे मंत्रालय ऐसा चुप्पी साध के बैठा है। इनसे पहले जो रेल मंत्री थे, कम से कम उनकी प्रतिक्रिया तो आ जाती थी, कोई भी ट्वीट्स होता था आप लोगों को पता ही होगा, आ जाता था। लेकिन जब से इनकी गवर्नमेंट बनी है अश्विनी वैष्णव जी की, वो कुछ भी प्रतिक्रिया नहीं देते हैं स्टूडेंट के पॉजिटिव वे में, जबकि नेगेटिव वे में वो सुनाते रहते हैं कि इतना वैकेंसी दिए उतना दिए, पुराना काउंट करवाते रहते हैं। ये तो गलत बात हुआ ना। अगर स्टूडेंट और देश के जो है जनता आपको सपोर्ट कर रही है, आपकी बहुमत की सरकार बन रही है, तो कम से कम युवा की बात सुननी चाहिए, जो कि बहुत गलत हो रहा है युवा के साथ। पाँच साल हो गया है, कोई वैकेंसी नहीं देखने को मिला है। आप ही बताइए कौन बैठेगा युवा ऐसे? किसी का एज जो है बाउंडेशन ख़त्म हो रहा है, किसी की जो है पारिवारिक स्थिति नहीं ठीक है, वो अगर बैठा रहेगा तो स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी, तो ऐसे में वो पढ़ नहीं सकता। काफ़ी सारी समस्याएं हैं, वो एडजस्ट करके अपनी लाइफ बिताता है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए गवर्नमेंट को, जो कि बहुत गलत कर रही है। अगर जनवरी में वैकेंसी आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वैकेंसी आएगी तो ज़्यादातर संभावना है कि एएलपी की वैकेंसी आ सकती है, क्योंकि अभी आपको पता ही होगा कि बहुत ज़्यादा ट्रेन हादसे हो रहे हैं, क्योंकि ओवर टाइम ड्यूटी कराया जाता है एएलपी से। आप ही लोग बताइए कि जिसकी ड्यूटी आठ घंटे, आप उससे बारह घंटे चौदह घंटे ड्यूटी लेंगे तो क्या वो मानसिक रूप से स्वस्थ रहेगा? नहीं रहेगा। इसीलिए अभी बाराबंकी में जो हुआ है कि जो है मालगाड़ी क्रॉस कर रही थी, उसके बाद में जो है एएलपी जो थे वो छोड़ के ट्रेन अपनी ड्यूटी ख़त्म करके चले गए। वो कह रहे हैं कि हमारा ड्यूटी ख़त्म, अब इससे आगे हम नहीं चला सकते हैं। तो तीन चार घंटे आप देखे होंगे कि गाड़ी रोकनी पड़ी थी। तो ये सब तो बहुत गलत हो रहा है। और ऐसे में एलपी लोगों का कहना भी है कि गवर्नमेंट वैकेंसी नहीं दे रही, उनको देना चाहिए, क्योंकि हम लोग इतना ओवर टाइम ड्यूटी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि भाई उनका भी परिवार है, उनकी भी अपनी जीवन है, वो सिर्फ ट्रेन ही चलाएंगे पूरा दिन तो करेंगे क्या। खैर वो भी गलत है, ऐसे इतने लोगों को छोड़ के जाना नहीं चाहिए, लेकिन उनकी भी अपनी मजबूरी होती है। तो वैकेंसी अगर आ जाती है जनवरी में तो बहुत अच्छी बात है, और आपको दिसंबर में नोटिफिकेशन अगर देखने को मिलेगा तो ये और अच्छी बात है। और आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको अच्छी लग रही है जानकारी तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।